भाजपा की प्रदेश मीडिया पैनलिस्ट वंदना पोपली और नगर परिषद के उप प्रधान श्यामलाल चुघ रेवाड़ी शहर के नागरिक अस्पताल में पहुंचे। इन्होंने अस्पताल में कोरोना वैक्सीन की पहली डोज लगवाई। इस मौके पर राजकुमार दुआ, एकता दुआ, गोपाल शर्मा, चन्द्रकला, गोपाल दास, कृष्णा कुमारी व नवीन पोपली ने भी कोविड वैक्सीन की पहली डोज ली। इस दौरान भाजपा नेत्री वंदना पोपली ने प्रदेश के सभी नागरिकों से अपील करते हुए कहा कि वे कोरोना वैक्सीन को जरूर लगवाएं, क्योंकि ये एक सुरक्षा कवच है जो कोरोना से सबको बचाने का काम करेगी। इसलिए इस वैक्सीन को अवश्य लगवाएं ताकि कोरोना को मात दी जा सके और सभी लोग संक्रमण के खतरे से बचे रहें। उन्होंने ये भी कहा कि इस महामारी से बचाव के लिए सोशल डिस्टेंसिंग की पालना, मास्क पहनना, सैनिटाइजर का प्रयोग करना, नियमित व्यायाम करना व खान पान का विशेष तौर पर ध्यान रखना बहुत जरूरी है। लोगों को जागरूक करते हुए नगर परिषद रेवाड़ी के उप प्रधान श्यामलाल चुघ ने कहा कि इस महामारी से डरे नहीं, बल्कि दैनिक कार्य करते हुए अपने मानसिक स्वास्थ्य को बेहतर बनाए रखें। दो गज की दूरी और मास्क है जरूरी को समझें ताकि हम अपना और अपने लोगों का बचाव कर सकें।
दूसरों से।
आज मैंने कोरोना की पहली वैक्सीन की डोज लगाई है। मैं सभी को यही कहूँगा कि ये कोरोना की वैक्सीन ज़रूर लगवाएं।
ये लो। आज आपने आज आपने वैक्सीन की पहली डोज ली, क्या कहोगे?
आज आज मैंने कोरोना वैक्सीन की पहली डोज ली है। मैं सभी से यही कहूँगा कि अपने देश की कोरोना की वैक्सीन बनी हुई सभी को लगवानी चाहिए, जिससे कि इस महामारी से बचा जाए।
हम्म। क्या कहेंगे, आज आपने वैक्सीन लिया है यहाँ पर, क्या दूसरों के लिए मैसेज देंगे?
देखिए, कोविड की आज वैक्सीनेशन ली है, पहली डोज ली है मैंने आज, और बहुत ही ज़्यादा गर्व की अनुभूति हो रही है क्योंकि भारत में बनी हुई वैक्सीन को मैंने लगवाया है। आपके चैनल के माध्यम से मैं देश और प्रदेश की जनता को यही कहना चाहूँगी कि सभी वैक्सीनेशन कराएं, लेकिन साथ के साथ ये भी ध्यान रखें कि कोविड अभी गया नहीं है, इसलिए जो गाइडलाइंस है उनका पालन करें, मास्क भी लगाएं, हाथ भी धोएं और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें।
देखिए, पहले दौर में जब कोरोना जैसी वैश्विक महामारी ने जन्म लिया था तो पहले दौर में रेवाड़ी के अंदर, जिला रेवाड़ी में छिहत्तर लोगों की मौत हुई थी, लेकिन अभी भी लापरवाही खत्म नहीं हुई क्योंकि बाजारों में भीड़ देखने को मिल रही है, जनसभाएं हो,
मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं जो डर है वो निकल गया है, लेकिन उन परिवारों को देखिए जिन्होंने अपने जो मेंबर्स हैं उनको खोया है, उस तरफ देखने की आवश्यकता है, क्योंकि बहुत सारे लोगों के साथ ऐसा हुआ कि कोरोना होके चला गया, उनको ज़्यादा सिम्टम्स नहीं आए, तो एक तरह से वो डर सा निकल गया है, लेकिन डर एक्चुअल में है। उन परिवारों से पूछिए जिन्होंने अपने घर के मेंबर्स को खोया है।
लेकिन नहीं लगता कि लापरवाही कहीं ना कहीं भारी पड़ सकती है और स्वास्थ्य विभाग और जिला प्रशासन।
बिल्कुल, मुझे लगता है कि प्रशासन की तरफ से भी पूरा ध्यान रखा जा रहा है और आपकी बात सही है कि लापरवाही भारी पड़ सकती है, तो आपके चैनल से के माध्यम से मैं अपील करना चाहूँगी कि जनता को कि लापरवाही को छोड़ दें। कोरोना का डर अभी गया नहीं है, कोरोना दोबारा से आ गया है, तो अभी हमें और भी बचकर रहने की आवश्यकता है।
ब्रेकिंग न्यूज, रास बसेरा आपके लिए लेकर आए हैं खास मौका, वो भी हरियाणा सरकार की अफोर्डेबल हाउसिंग योजना के साथ, जिसके तहत आपको मिलेगी छह लाख रुपए तक की सुविधाओं के रूप में सब्सिडी, जैसे कि free parking, E D C, I D C free, club charges free और मेंटेनेंस फ्री, और कोई हिडन चार्जेस भी नहीं।
तो आज ही बिना देर किए अपने सपनों का घर बुक करें।